Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ के बिहाइव बुक से the snake trying poem W W Ross के द्वारा लिखा हुआ है। इस पोएम को पढ़ेंगे तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पोएट के बारे में जानेंगे। डब्ल्यू डब्ल्यू रॉस यानी विलियम ब्रिक्सटन रॉस, जिनका जन्म 14 जून अठारह को हुआ था और मृत्यु हो गया था। इनका जन्म पीटर बोरो ओंटारियो में हुआ था और ये यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो से जियोफिजिक्स की पढ़ाई किए थे। वो कैनेडियन एक्सपेडिशनरी फोर्स में वर्ल्ड वार फर्स्ट के दौरान प्राइवेट सिग्नल कॉप्स बन के सर्व किए थे और जो डब्ल्यू डब्ल्यू रॉस हैं उनका जो पहले का जो वर्क्स लिखा गया है वो फ्री वर्स में लिखा गया है और उनके कुछ वर्क जो है जैसे anthology of Canadian verse, experiment 1923 to 1929 और शेप एंड साउंड, ये इनकी कुछ फेमस राइटिंग्स हैं, कुछ फेमस वर्क्स हैं। अब हम देखेंगे इस पोएम का सेंट्रल आइडिया। ये जो पोएम है the snake trying, इसमें जो पोएट हैं वो बताना चाहते हैं कि जो स्नेक्स होते हैं उनमें से कुछ स्नेक्स ऐसे भी होते हैं जो कि पॉइजनस नहीं होते हैं। कहने का मतलब उनका ये है कि सब स्नेक्स में से कुछ स्नेक्स ऐसे भी होते हैं जो जहरीले नहीं होते हैं। कुछ सांप ऐसे भी होते हैं जो कि हार्मलेस होते हैं और ये हमारी मूर्खता है कि हम जैसे ही सांप को देखते हैं हम उसे मारने पड़ जाते हैं। वो कहते हैं कि अगर सांप जहरीला भी है तो वो तब तक आपको हार्म नहीं पहुंचाएगा जब तक उसे किसी प्रकार का डेंजर हम सभी की तरफ से ना दिखे। ये चीज वो क्लियर करते हैं कि जो सांप होते हैं ना वो हमेशा बाइट करते हैं बस अपने प्रोटेक्शन के लिए, नहीं तो जैसे बाकी सब जानवर जीव इस पृथ्वी पे हैं ये भी उन्हीं के जैसे हार्मलेस हैं। लेकिन बहुत दुख की बात ये है कि हम सभी मानव जब भी सांप को देखते हैं उसे मारने के फिराक में रहते हैं। इस पोएम का थीम देखेंगे। इस पोएम में जो फर्स्ट स्टेंजा है उसमें पोएट डिस्क्राइब कर रहे हैं कि कैसे एक व्यक्ति एक सांप को चेज कर रहा है और वो भी एक स्टिक के माध्यम से। जो स्नेक का मूवमेंट रहता है ना वो ग्रेसफुल रहता है, एलिगेंट रहता है। जिस तरीके से वो कर्व करता है पानी में, ये देखने के बाद उसको रिमार्क देना एक अपने में अलग जज्बा कायम करता है। आप सभी को ये पता होना चाहिए कि जो स्नेक होते हैं वो एक स्ट्रेट पाथ में नहीं भागते हैं। जब भी वो मनुष्य को देखेंगे तो जिधर उनको जगह मिलेगा वो उधर भागेंगे। इट मीन्स कि वो मनुष्य के पहुंच से दूर भागने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो वेंड करता है अपना वे और उस रास्ते से बाहर हो जाता है क्योंकि वो पानी के स्रोत के पास से ट्रेवल कर रहा होता है। दूसरे स्टेंजा में हम देखेंगे जो पोएट हैं वो बताते हैं कि जो व्यक्ति रहता है वो स्टिक लेके उस स्नेक को भगाने का प्रयास करता है, लेकिन कुछ पल बाद क्या पता चलता है कि जो हरे हरे घास फूस झाड़ियां रहती हैं वो अपने आप को उस झाड़ियों में छिपा लेता है, यहाँ तक कि वो बच्चों को भी हर्ट नहीं करता है। पोएट बता रहे हैं कि बस उसको एक रास्ता दिखा देना है, दिशा दिखा देना है, वो अपने आप को जो छोटे छोटे हरे हरे झाड़ी हैं उसमें अपने आप को वो छिपा लेगा। वो तो स्वयं मानव से दूर भागता है। आखिर में क्या जरूरत है उसे मारने की, वो भी तो एक जीव है, भगवान का बनाया हुआ जीव। और ये बताते हुए ये पोएम यहाँ पे समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.